भारतीय जनता पार्टी से ज्यादा देशद्रोही और भारतीय जनता पार्टी से ज्यादा बड़ा टुकड़े टुकड़े गैंग इस देश में कोई नहीं है। दो हिस्से, एक पाकिस्तान को आपने दे दिया, एक आपने चीन को दिखा दिया। यह हो कैसे सकता है? और उसके बाद आप चुपचाप उसको डिलीट करके भाग जाते हैं। भारतीय जनता पार्टी के ऑफिशियल हैंडल से, उनके ऑफिशियल प्रवक्ताओं से, उनके मंत्रियों से, उनकी फेक न्यूज फैक्ट्री के हेड से हुआ है। भारत की भूभागीय अखंडता और हमारी संप्रभुता के साथ किसी भी तरह का खिलवाड़ बर्दाश्त नहीं है। जिम्मेदारी किसकी है? अगर यह देशद्रोह नहीं है तो क्या है? अगर यह गुनाह नहीं है तो नड्डा को इस देश से हाथ जोड़कर माफी मांगनी चाहिए। भारतीय जनता पार्टी से ज्यादा देशद्रोही और भारतीय जनता पार्टी से ज्यादा बड़ा टुकड़े टुकड़े गैंग इस देश में कोई नहीं है। यह है इनका असली चाल चरित्र और चेहरा। भारत की भूभागीय अखंडता और हमारी संप्रभुता के साथ किसी भी तरह का खिलवाड़ बर्दाश्त नहीं है। आज एक से डेढ़ बजे के बीच में भाजपा की फेक न्यूज फैक्ट्री ने, भारतीय जनता पार्टी के ऑफिशियल अधिकृत हैंडल ने एक वीडियो ट्वीट किया। प्रधानमंत्री MODI को विश्वगुरु बनाता हुआ यह एनिमेशन वीडियो एक से डेढ़ बजे के बीच में ट्वीट हुआ और उस वीडियो में, जैसा कि आपने वीडियो में देखा और हम साझा भी करेंगे, उस वीडियो में भारत की जमीन का हिस्सा पाकिस्तान और चीन में दिखाया गया है। यह अतिशयोक्ति नहीं है। हमारी सरजमी का हिस्सा, हमारी भूभागीय अखंडता पर इतना भद्दा मजाक भारतीय जनता पार्टी के ऑफिशियल हैंडल से, उनके ऑफिशियल प्रवक्ताओं से, उनके मंत्रियों से, उनकी फेक न्यूज फैक्ट्री के हेड से हुआ है। हमारी जमीन का हिस्सा चीन और पाकिस्तान के हिस्से में दिखाया गया है। जब आक्रोश हुआ, जब लोगों ने बोलना शुरू किया कि अरे इसमें तो भारत का हिस्सा पाकिस्तान और चीन की सरजमीन में दिखा दिया गया है, तो ट्वीट कर कर वीडियो भागने लगे। पहले फेक न्यूज फैक्ट्री के हेड ने ट्वीट किया, फिर भारतीय जनता पार्टी के ऑफिशियल हैंडल ने ट्वीट किया, लेकिन एक लंबी फहरिस्त उन लोगों की अभी भी है जिनके हैंडल्स पर, जिनके फेसबुक पर, जिनके तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आपको ये वीडियो अभी भी मिल जाएगा, जिस वीडियो में भारत की सरहद को कम दिखाया गया है, हमारी जमीन को पाकिस्तान और चीन का हिस्सा दिखाने का दुस्साहस और धृष्टता भारतीय जनता पार्टी ने की है।
तो मुझे तो नहीं लगता कि यह गलती है, मुझे लगता है यह गुनाह है। यह सिर्फ गुनाह इसलिए नहीं है क्योंकि आपने भारत की संप्रभुता पर सवाल उठा दिया, भारत की संप्रभुता के साथ खिलवाड़ किया। यह गुनाह इसलिए भी है क्योंकि इसी सरकार की 2016 में लाई जियो स्पेशल इंफॉर्मेशन रेगुलेशन बिल के अनुसार कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, कोई भी सोशल मीडिया एजेंसी, कोई भी अगर हमारे नक्शे के साथ खिलवाड़ करता है तो उसके ऊपर 100 करोड़ का फाइन और 7 साल की सजा होती है। अब भारतीय जनता पार्टी में जेल कौन जाएगा? जिम्मेदारी किसकी है? प्रधानमंत्री फ्रांस में कसीदे पढ़ रहे हैं, आईटी सेल चरण चुंबक बनी हुई है और भारत की अखंडता और भूभागीय संप्रभुता के साथ आप यह खिलवाड़ करिएगा और हम चुप रहेंगे, हम बर्दाश्त करेंगे इसको। यह आपका असली चाल चरित्र और चेहरा है, ये इज्जत है। और असलियत यह है कि यह आपकी मंशा है, आप यही करना चाहते हैं और यही कर रहे हैं। आप इस देश को खंडित कर रहे हैं, इस देश के टुकड़े कर रहे हैं और उन टुकड़ों को पाकिस्तान और चीन का दिखाने का दुस्साहस कर रहे हैं। अगर यह देशद्रोह नहीं है तो क्या है? अगर यह गुनाह नहीं है तो क्या है? और आज इस देश के प्रधानमंत्री को, क्योंकि उनके ऊपर वीडियो बनाया गया था, उनकी पार्टी ने इसको प्लेटफॉर्म पर शेयर किया और भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा को इस देश से हाथ जोड़कर माफी मांगनी चाहिए। इस प्लेटफॉर्म से हम ये उम्मीद करते हैं, ये आशा करते हैं, ये मांग करते हैं कि इस गुनाह की सजा भारतीय जनता पार्टी में जिससे ये गलती हुई है उसको जरूर मिले, लेकिन उससे पहले थोड़ी सीरियसनेस दिखाई जाए कि कैसे ये इतना बड़ा गुनाह हो गया। दो हिस्से, एक पाकिस्तान को आपने दे दिया, एक आपने चीन को दिखा दिया, ये हो कैसे सकता है? और उसके बाद आप चुपचाप उसको डिलीट करके भाग जाते हैं क्योंकि लोगों में आक्रोश आ रहा है। यह है वो दो हिस्से और यह है देश की संप्रभुता जिसके साथ हम जीते जी खिलवाड़ नहीं होने देंगे। I will very very briefly, और एक बात आपको और दिखा देती हूं। यह है भारत का वो नक्शा जिसको हम सब देखते हैं। यह है भारत का वो नक्शा जो हमारी आन बान शान हमारे खून में बहता है, जिसके लिए हमने कुर्बानियां दी हैं, शहादत दी है। यह है भारत का वो नक्शा। क्या पाकिस्तान और क्या चीन हमारे बगल में हो, लेकिन इस भारत के नक्शे को हम अपने दिल में बसाकर घूमते हैं। और यह भारत का नक्शा भारतीय जनता पार्टी बनाती है, जहां पाक और चीन को हमारे हिस्से दिखा दिए जाते हैं। यह है संप्रभुता और यह है संप्रभुता के साथ और भूभागीय अखंडता के साथ खिलवाड़।